हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे राइट इंफॉर्मर चैनल में और इस टेक्नोलोजी के रेस में कहीं आप पीछे ना राजाएं इसलिए हम आपके लिए लेके आए हैं एक नए वीडियो और इस नए वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से सौफ़व और को अपडेट किया जाता है और आटे इंग किया जाता है और इसके क्या फायदей को आपको setting को करना है और इसके क्या-क्या फायदे हैं और इसके बताने से पहले मैं आपको एक important बात बताता हूं दोस्तों कभी भी जब हमारा phone proper तरीके से काम नहीं करता है सही ढंग से काम नहीं करता कोई touch काम नहीं करता है तो हमें लगता कि हमारे phone खराब हो चुके हैं और फिर हम अपने phone को लेके जाते हैं मोबाइल सौप पे और वहां पे जो भी मिस्तिरी रहता मोबाइल सौप पे वह हमारे phone को लेता है और देखता है और देखने के हमें लगता है कि हाँ इसमें हो सकता है software problem हो चुका है इसलिए हम उसे चार पांच सौर रुपे देने के लिए तयार हो जाते हैं और अपने मोबाइल को ठीक कराने के लिए तयार हो जाते हैं लेकिन दोस्तों मैं आपको एक सचाई बता रहा हूं कि इसका यह problem नहीं होता है एक्टिली हमारी problem होती है कि हम इस चीज को ignore करते हैं हम भोल जाते हैं हम इतने बीजिर आते हैं कि हम नहीं ध्यान देते हैं कि हमें अपने mobile के अंदर यह software को update भी करना होता है और इसका software का update आते रहता है तो हमें यह नहीं चलता है कि कब software अपडेट आ रहा है और कैसे इसे करना है और ये गलती हम कर देते हैं जिसके चलते हमारे फोन में प्रावलम हो जाता है और बहुत सारा चीज हमारे function काम नहीं करता है mobile का कहीं पर touch नहीं काम करता है कोई option काम नहीं करता है तो ये हमारी mistake होती है तो चलिए इसी mistake को दूर करने के लिए मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि आप auto update setting कैसे कर देंगे जिसके चलते आपको कभी भी इसका इंतजार नहीं करना होगा कि कब update आ रहा है और फिर उसे update करना है वह automatically update होते रहेगा जैसे ही कोई नया software आएगा नया वर्जन आएगा वह automatically phone update हो जाएगा तो चलिए हम आपको बताते हैं और दिखाते हैं इसे कैसे करना है देखिए सबसे पहले आपको जाना है यहां अपने mobile के setting में देखिए यहां पे जो setting है इसके अंदर जाना है और इसमें आप जड़ा सा नीचे के तरफ scroll करेंगे तो आपको यह देखिए मैं दिखाता हूँ यहां पे एक आपको option मिलेगा यह देखिए system update का जो भी हर android में यह option होता है और यही एक interface है जिसे की software का जो भी update आता है यहीं पे आता है तो यहां पे ऎको a-p auch लोग है तो अब आपको यहां तो देते नहीं है विज हैं द हैं इससे कर नहीं पाते हैं रींहों लोग अपस इस्तेमाल करते हैं और इसो अपडेट नहीं करते हैं तो छलिए वा आपको बता जो कि आपको क्या करना है इसे auto update searching करने के लिए देखिए सबसे पहले आप को क्या करना यहाँ पर चलना है इसकन कर दिज्ये यह mait कर सो आपको आपकर डिर्बार के और यहां पर के तरफ नहीं आप है यहां पर किले manufacturer थेसी किलेन के बाद यहां पर देखी आपके सामने smart upgrade का एक option आ गया है बस इसको आपको on करना है अगर आप यहां पे on कर देंगे तो जिस तरह से मेरा on है इस तरह से अगर आप आपको दिखा रहा हूं तो इसको आपको जस्ट करना है यहां पर जैसे ही आप करेंगे आपके सेटिंग हो जाएगी अब कोई भी update मोबाइल का आएगा तो यह मोबाइल बिल्कुल update कर देगा automatically लेकिन हाँ एक चीज है कि आपको यहां पर क्या करना है कि आपका फोन जब भी यह connect होना चाहिए इंटरनेट से और यह phone बहुत smartly update करता है जब भी यह आइडल होगा जब भी यह फुरसत में होगी फोन तभी वह फटक से जो भी update आएगा उसे update कर देगा तो इस तरह से यह smart upgrade है और यह आपको update कर देता है कोई भी नया notification जैसे ही आता है अब इसके बाद अगर आप यह जानना चाहते हैं कि आपके फोन पूरी तरह से बंद हो चुका है और डेड हो गया है उसमें कुछ भी काम नहीं करता है कोई भी function नहीं आता है वह even on भी नहीं हो रहा है और उसका कुछ भी स्क्रीन पर नहीं देखता है डेड हो चुका है तो उसको कैसे ठीक करना है तो उसके लिए मैंने एक अल्रेडी वीडियो बना रखा है कि उसको कैसे ठीक करना है तो मैं उस वीडियो का लिंक को आपको उपर में आई वटन में दे रहा हूं आप उस वीडियो को जा करके वह तो मैं उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको बिल्कुल पसंद आया होगा सारी चीजे मैंने बता दी है कि आटो अपडेट कैसे करने हैं और अगर कोई फोन बंद पड़ा है तो उसको कैसे ठीक करना है उसमें कैसे सॉफवर डालना है तो इसलिए आपको यह वीडियो अच हुआ तो अजया की यवारत का सॉफवर ब्राट स्उमे।